एक रिक्वेस्ट है सबसे पहले आप सभी से एक एक करके कोश्चन पुछी है हर एक सवल का जवाब दो चार अप्लिकेशन के बारे बता दीजिए कोट ने क्या मंजूर किया और क्या एप्लिकेशन था है सबसे पहली बात पुलिस ने कल जिस ग्राउंड पर उनकी रिमांड मांगी थी सेम ग्राउंड पर आज भी उन्होंने रिमांड मांगने की कोशिश की जिसको court ने नका रहा है और उसे police custody में नहीं बेच के judicial custody में बेचा है हमने जो चार application किया है उसमें से एक application था home food के लिए और medicine के लिए जो आला हो गई है एस पर jail manual second application हमारा था advocate और family को मिलने दिया जाए वो भी हमारा आला हो गया है एस पर jail manual third application था कि जो श्रीजान का appearance है including his hair वो disturb ना हो करके उसका hair preserve करने के लिए jailer को direction दिया जाए जिस पर interim में हमें relief second january 2023 तक मिल गई है पीपी ने through complainant के वकील objection लिया है जिस वज़े से jailer का same मंगाया गया और fourth हमने application की थी counseling के लिए और security के लिए क्योंकि जिशान innocent है मेरा stand day one से था वो बेगुना है और आज मैं आपको बोलता हूँ कि इसके अंदर क्या है secret girlfriend थी या secret boyfriend थी police के सामने ये सारे साक्षय और सबूत हमने दे दिये हैं already और उसकी मान है और जो ये पवन शर्मा करके एक शक्स है जो misguide कर रहे है पूरे investigation को इन लोग ने misguide किया है intentionally deliberately Monday सवेरे 11 बजे हम रखेंगे press conference with शीजान की family और सारे तत्यों जे जो allegation लगाए हैं उनके सबूत देंगे कि कैसे सरा सर सारे यारों not only जोटे हैं किया किसी और ने है और भुगत रांस शीजान है पहली बार यह बात सामने रख रहे हैं कौन सी चीज ऐसी आपके हाथ लग गई जिसके basis पर आप यह बात कह रहे है मंडे सवेरे 11 बजे का इंकशार करिए मैंने चार दिन पहले बांबे टाइम तर बिंजया ने मुझे कवर किया जहां पर मैंने ऑफिशल स्टेट्मेंट दिया आपने कहा पवन शर्मा मिस्गाइड कर रहे हैं लेकिन वह तो उनके मामा है और किस तरह का कोई आपस में रिलेशन नहीं है कवन शर्मा इनके कौन थे क्या थे मंडे का इंतजार करिए मंडे सबेरे ग्यारा बजे हम सब फक्ष रखेंगे अब तक फाइल करेंगे सब्सक्राइब के लिए हमने रिक्वेस्ट किया है अगर आज मिल गया तो आज नहीं तो मंडे सबेरे ग्यारा बजे हम फाइल कर देगा जी ने बिलकुल ने यहीं पर वसाई सेशन सब्सक्राइब अब बता रहे हैं यह किसके तुनिशा के या किसी अन निकिकों की बहुत अब मंडे 11 बजे का वेट करिये मुझे उनके फैमिली को साथ में ले के आप सब के सामने आना है क्योंकि जितने आरोप उनके फैमिली पे लगे हैं सारे के सारे आरोप not only जुटे हैं बे बुनियाद हैं पूलीस ने सिर्फ और सिर्फ मेडिया ट्रायल के प्रेशर में आके शीजान खान मुहम्मद को अरेस्ट किया है नहीं तो पूरे फायार में जो एलिगेशन तत्य रखे गए थे अगर आप उसको फेस वैल्यू पे भी लोगे तो 306 का केस शीजान के खिलाप नहीं बनता है जिस चीज़ को सवाल पूछा गया था आप खुलकर नहीं बोल रहे हैं लेकिन उनकी मा ने अपना किसी से इस तरह के संबंध होने की बॉय फ्रेंड होने की बाद से इंकार किया क्या तुंकि उनकी मा से सवाल पूछा गया था तो आप अभी आप तमाम निशनल मीडिया च सब्सक्राइब परिवार के तरफ से कहा गया जो कॉस्ट्यूम में फोटो आये हैं आप देख लिजे वह अलादीन के सेट से लिए गए फोटो है एपिसोड का मंडे को आपको नंबर भी दे दूँगा जिसमें वो कॉस्ट्यूम यूज किया हुआ है जिसमें वो लड़की के पादर बीमार रहते हैं और वो एक शॉट लिया गया है जहां तक गनपती का पुजा का एक फोटो आया है वो भी उन्होंने उसी सेट से दिया ग कि जुट छूआ की कि और बीमार रहते हैं खकर हैं तक बभ़की का चक्ठैक चाल्बट अगता है जिसमें के वो हैं अगतरत